हेलो दोस्तों, Assalamualaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद Sanjir Alam और आप देख रहे हो sanjir vlogs। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो अपडेट निकल के आ रहा है mumbai airport के तरफ से। आप लोगों को बता दूं उसमें पांच अपडेट किया गया है। अगर आप उन कैटेगरी में आते हो तो आप लोगों को वहां पे होम quarantine मिलने वाला है। तो सारा जानेंगे इस वीडियो में, तो उसके लिए आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना ज़रूरी है। जो लोग भी अभी तक हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए तो उनसे अभी के अभी बोलता हूँ, लाल जो निशान दिख रहा है उसको आप ब्लैक कर दे, उसके बगल में नोटिफिकेशन आएगा उसको भी ऑल पे करके रखें ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सके। और वीडियो अच्छा लगे तो अभी के अभी लाइक कर दे और कमेंट करके हमारा हौसला बढ़ाए। आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो पहले जो रूल था उस रूल में बता दूं, पहले के रूल में जो लोग भी मिडिल ईस्ट से यानी गल्फ से जा रहे थे उन सभी लोगों को होटल में quarantine करने को दिया जा रहा था और जो वहाँ पे म्यूनसिपालिटी है वहाँ पे quarantine करने को दिया जा रहा था। और जिसमें से अभी जो नया अपडेट आ रहा है इसमें चार जगह से जो लोग जाएंगे उन लोगों को कंपलसरी quarantine करना होगा। आपको मैं स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। उसमें आपको बता दूँ जो UK, Europe, Middle East and South Africa, ये चार जगह बताए गए हैं। अगर आप चार जगह से आते हो तो आप लोगों को quarantine करना पड़ेगा। तो आप लोगों को ज़रूरत क्या, मिडिल ईस्ट में हो आप, Qatar, Dubai, Bahrain, Oman, Muscat, Saudi, आप ये सारा मिडिल ईस्ट में आता है। तो आप यहाँ से जा रहे हो तो आप लोगों को भी quarantine hotel में करना होगा या तो जो म्यूनसिपालिटी क्या वहाँ पे आप quarantine कर सकते हैं, तो उसका खर्च अलग है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आप लोगों को होटल का भी लिस्ट डाल दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हैं आपको कौन सा होटल आप लोगों को सुविधा पड़ता है। और एक बात और क्लियर करता चलूँ, जो लोग भी मुंबई में उतर के निकल के मुंबई से एयरपोर्ट से बाहर जाएंगे उन्हीं लोगों को quarantine मुंबई के अंदर करना होगा। जो लोग बम्बई भाया दूसरे जगह जाना चाहते हैं, जैसे दिल्ली, यहाँ से कतर से मुंबई गए, मुंबई से उनको गुजरात जाना है तो आपको quarantine मुंबई में नहीं करना होगा, गुजरात के रूल के हिसाब से चलना होगा। अगर आप मुंबई से दिल्ली आते हैं तो फिर दिल्ली के रूल के हिसाब से चलना होगा। आपको मुंबई का रूल से कोई ताल्लुक नहीं है क्योंकि आप वहां पे निकल नहीं रहे हो, आप वहां पे रुक नहीं रहे हो। तो जो लोग भी कोरोना का टेस्ट नहीं करा के जाते हैं तो उन लोगों के लिए भी कोई दिक्कत नहीं, उन लोगों को क्या वहां जा कर के कोरोना टेस्ट करवाना पड़ेगा।
क्योंकि वहाँ पे 850 रियाल रखा गया और आपको रहने का सुविधा कुल मिला करके आपको 3000 से ऊपर देना पड़ता है। तो आप बात कर लेते हैं, आप क्या आप पांच कैटेगरी में आते हो? अगर हाँ आते हो आप पांच कैटेगरी में तो आप लोगों को भी quarantine नहीं करना होगा। तो सबसे पहला जो कैटेगरी है आप देख पा रहे स्क्रीन पर, इसमें पैंसठ साल से ऊपर है उन लोगों को होम quarantine मिलेगा। और ऐसी ऐसी महिला जो प्रेग्नेंट है उनको भी होम quarantine मिलेगा। और ऐसे बच्चे जो पेरेंट्स के साथ आते हैं जिस जिनका एज पैंसठ से सॉरी पाँच साल से नीचे है, उन लोगों को भी होम quarantine मिलेगा। चौथे नंबर पे आते हैं वो जिन लोग बीमार है, बीमारी से मुब्तला है, कैंसर का हो गया, बहुत सारे पैरालिसिस हो गया, विकलांग है, उन लोगों को भी मिलेगा। और जिन लोग जो लोग ऐसे हैं जो लोग अपना काम नहीं कर सकते, दूसरे पे निर्भर है, उन लोगों को भी होम quarantine मिलेगा। पांचवें नंबर पे आता है अगर किसी को सीरियस है घर में, जैसे गोल्फ से जा रहा है सीरियस में, इमरजेंसी में, तो उन लोगों को भी होम quarantine मिलेगा। सीरियस इमरजेंसी छुट्टी में जा रहे हैं उन लोगों को होम quarantine मिलेगा। तो यही थी दोस्तों आज की अपडेट जो मुंबई से निकल के आ रही थी। मैं सोचा आप लोगों तक शेयर करता चलूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दे, और अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि इस चैनल पे आपको गोल्फ से संबंधित सारे न्यूज़ दिए जाते हैं और, और एयरपोर्ट से संबंधित भी न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर किया जाता है अपडेट। क्योंकि जो लोग भी गोल्फ में रहते हैं, गोल्फ से रिलेटेड जितने भी अपडेट है आप लोगों को यहाँ पे इस चैनल पे देखने को मिलता है। तो वीडियो देखने के लिए thank you, शुक्रिया तहे दिल से। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो फिर से एक बार अभी के अभी सब्सक्राइब कर ले। Thank you for watching.